Hello dear student, welcome to our YouTube channel. हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी स्टूडेंट का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो सेशन में हम असाइनमेंट नंबर थ्री जो माह नवंबर के लिए CLASS 10 सब्जेक्ट विज्ञान या साइंस के लिए ये जो असाइनमेंट है उसका डिस्कशन हम इस वीडियो सेशन में करने वाले हैं। इसमें जो पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं उसको किस तरह से आपको बनाने हैं, कैसे हल करने हैं, उसका परफेक्ट सॉल्यूशन क्या होगा, उसके सही उत्तर किस तरह से लिखे जाएंगे, एक प्रॉपर तरीके से मैंने आपको इस वीडियो में बताने का प्रयास किया है। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है, अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने सभी प्यारे विद्यार्थियों को कहूँगा कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, BELL ICON को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आप तक हमारे चैनल के माध्यम से NOTIFICATION सबसे पहले पहुँचे। तो देखो, ये ASSIGNMENT 3 जो है साइंस सब्जेक्ट के लिए CLASS 10 का, उसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है वो दिया हुआ है यदि कांच तथा जल के आपेक्षिक अपवर्तनांक क्रमशः तीन बटे दो व चार बटे तीन है तो जल और कांच में प्रकाश की चाल का अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले जो दिया है वो हम लोग देख लेते हैं कि कांच का अपवर्तनांक हमको दिया है, कितना दिया है, कांच का अपवर्तनांक एन जी लिखा हम लोगों ने, एन जी तीन बटे दो दिया है, तथा जल का अपवर्तनांक एन डब्ल्यू लिखा, डब्ल्यू वाटर है इसलिए तो ये दिया हुआ है N W is equal to four by three, चार बटे तीन। ठीक है, दोनों को पहले लिख लिया। अब हम लोगों को पता है कि अपवर्तनांक का सूत्र क्या होता है। तो जैसे कांच का अपवर्तनांक दिया तो मैंने पहले कांच के अपवर्तनांक का सूत्र लगा दिया। कांच का अपवर्तनांक जो होता है प्रकाश का चाल निर्वात में बटे कांच में प्रकाश की चाल। ठीक है, तो प्रकाश का जो चाल है जो निर्वात में उसको हम लोगों ने सी लिख दिया, और जो कांच में निर्वात की चाल है चाल है उसको वी जी लिख दिया। यहाँ वी क्या है, चाल है, वेलोसिटी। ठीक है, तो वी जी लिख दिया। तो ये बराबर हो गया क्या हमारे पास, N G is equal to C upon V G. अब प्रकाश की चाल जो है निर्वात में वो तो फिक्स है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, इसलिए मैं उसको अभी सी ही रखा हूँ। ठीक है, उसका मान नहीं रख रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो अगला स्टेप जो है एन जी का मान रख दिया। एन जी का मान कितना दिया हुआ था क्वेश्चन में, तीन बटे दो दिया था। इस प्रकार मैंने तीन बटे दो बराबर सी बटे वी जी हो गया। हमको वी जी निकालना है। ठीक है, कांच में प्रकाश की चाल, क्योंकि हम लोग को कांच में प्रकाश की चाल और जो जल में प्रकाश की चाल है उसका अनुपात निकालना है ना। तो कांच में प्रकाश की चाल यहाँ से पक्षांतर करके निकाल सकते हैं। वी जी, वी जी बराबर क्या हो जाएगा, तो ये तीन बटे दो जो इधर था वो क्या हो जाएगा, पक्षांतर हो जाएगा। ये तीन बटे दो पक्षांतर होकर के कहाँ आ जाएगा, बटे में आ जाएगा। ठीक है, तो सी बटे क्या हो जाएगा, तीन बटे दो। अब ये जो बटे के बटे में उसको हम ऐसा लिख सकते हैं, वी जी बराबर क्या हो जाएगा, टू सी अपॉन थ्री। इसको दे दिया समीकरण नंबर पहला। क्लियर। इसी प्रकार सेम यही प्रोसेस हम लोग करेंगे जल के अपवर्तनांक के लिए। तो जल का अपवर्तनांक बराबर क्या होगा, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे जल में प्रकाश की चाल। ठीक, तो निर्वात में प्रकाश की चाल फिर से क्या ले लिया हम लोगों ने, सी ले लिया, सी, और जल में प्रकाश की चाल को ले लिया क्या, वी डब्ल्यू ले लिया।
ठीक, तो हमारे पास ये आ गया समीकरण। अब देखो एन डब्ल्यू का मान हमको दिया हुआ है, एन डब्ल्यू का मान कितना दिया चार बटे तीन, तो इसको पक्षांतर कर दिया हमको, वी डब्ल्यू को इधर ले आए और एन डब्ल्यू को बटे में ले गए और एन डब्ल्यू का मान रख दिया, तो सी बटे क्या हो जाएगा चार बटे तीन हो जाएगा। अब ये जो बटे के बटे में है वो फिर ऊपर चले जाएगा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा वी डब्ल्यू, वी डब्ल्यू बराबर तीन सी बटे चार। इसको हम लोगों ने समीकरण नंबर दो दे दिया। ठीक, अब हमको क्या निकालना है, हमको अनुपात निकालना है भाई कि जल में प्रकाश की चाल, त-, जल में प्रकाश तथा कांच में प्रकाश की चाल का अनुपात निकालो। क्वेश्चन ये कहता है, तो जल में प्रकाश की चाल तथा कांच में प्रकाश की चाल का अनुपात निकालेंगे तो दोनों को भाग कर देंगे। ठीक है, तो जल में प्रकाश की चाल हमारे पास है वी डब्ल्यू और कांच में प्रकाश की चाल भी हमारे पास वी जी। समीकरण एक तथा दो से हम लोग मान रख देंगे और जैसे ही मान रखेंगे हम, देखो मान रखने के बाद इसको बस कुछ करना नहीं है, हमको सिंपली इसको हल कर लेना है। किस तरह से हल कर सकते हैं, देखो यहाँ पे, चलो आप लोगों को हल करके यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं प्रोसेस जो है कैसे किए थे। तो वी डब्ल्यू बटे वी जी, वी डब्ल्यू का मान क्या है तीन सी बटे चार और वी सी वी जी का मान क्या है दो सी बटे तीन। ठीक, अब क्या करते हैं, जो बटे के बटे में उसको ऊपर ले गए, तो बटे के बटे में तो तीन ऊपर चले गए, तीन तिया क्या हो गया नौ सी, नौ सी बटे ये जो चार बटे में आ गया तो चार गुणा दो हो गया आठ सी हो गया, नौ सी बटे आठ सी आ गया तो नौ बटे आठ, या आप इसको नौ अनुपात आठ भी लिख सकते हो। तो ये पहले क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक और सही आंसर है। आप इस तरह से इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। I hope सभी लोग बच्चों को समझ आया होगा। ठीक है, चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो जो दिया है, प्रश्न क्रमांक दो, अयस्क के सांद्रण की किन्हीं दो विधियों को सचित्र वर्णन लिखिए, सचित्र लिखिए ऐसा लिखा है। ठीक है, तो इसमें उत्तर जो है हम लोग देखते हैं इसका, अयस्क के सांद्रण की दो विधि जो हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं वो पहला है झाग उत्प्लावन विधि और दूसरा है गुरुत्व पृथक्करण विधि। ठीक है, तो ये दो बहुत सिंपल विधि, इसलिए इन दोनों विधि को लिया मैंने। तो झाग उत्प्लावन विधि में क्या होता है, झाग का निर्माण करते हैं। झाग का निर्माण करने के बाद जो यहाँ पे जो अयस्क के सांद्रण, जो अयस्क के जो कण होते हैं वो झाग के साथ चले जाते हैं और झाग के साथ झाग बन करके वो बाहर निकल जाते हैं, जिसको हम एकत्रित कर लेते हैं। तो ये पूरा जो यहाँ पे डायग्राम दिख रहा होगा, देखो ये होता कैसे है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे झाग है, आप बिल्कुल यहाँ पे झाग बना लेना इस तरह से, ये झाग है, आप लोगों को यहाँ दिख नहीं रहा होगा स्क्रीन में। तो ये झाग है, झाग जो है क्या होता है, यहाँ से निकलता है और इसको हम यहाँ पे एकत्रित कर लेते हैं। यहाँ पे शुद्ध अयस्क आपको मिल जाएगा झाग के साथ। तो झाग के साथ हमको अयस्क के यहाँ पे जो सांद्रण है इस तरह से कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना होता है, पूरा प्रोसेस मैं यहाँ पे लिखा हुआ हूँ, देख सकते हो आप साइड में। डायग्राम पहले समझ लो इसको अच्छे से, ठीक है। डायग्राम समझ आ रहा है, यहाँ से वायु प्रवेश कराते हैं, यहाँ से वायु प्रवेश कराते हैं और यहाँ ये झाग बना रहेगा, झाग बिल्कुल बना लेना है। ये आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा है ये डायग्राम में, ठीक है, लेकिन यहाँ पे झाग बनाना है, ठीक। यहाँ पे बुलबुले हैं, पानी का बुलबुला हुआ है, और ये नीचे जो आपको दिखाई दे रहा है वो क्या है, अशुद्धि है, ठीक है। ये डायग्राम में पूरा क्लियर आपको दिख रहा है। अब देखो ये प्रोसेस होता कैसे है, तो सल्फाइड अयस्क के सांद्रण के लिए इस विधि का उपयोग किया जाता है। सबसे ज़रूरी बात तो ये, सल्फाइड अयस्क का सांद्रण अगर आपको करना है तो झाग उत्प्लावन विधि का उपयोग किया जाता है। पॉइंट में मैंने लिखा है, आप भी पॉइंट में लिखो, बहुत अच्छा आपको यहाँ पे आपका जो रिप्रेजेंटेशन है आंसर का वो होगा। पॉइंट में आप आंसर लिख सकते हो बिल्कुल, ठीक है। और जिनको पैराग्राफ में लिखना हो एक पूरे पैराग्राफ में इसको लिख सकते हो, ठीक। पॉइंट में लिखा तो समझना भी आसान हो जाता है। देखो सेकेंड पॉइंट हम लोगों ने लिखा क्या, इस विधि में जो बारीक पिसा हुआ हमारे पास सल्फाइड अयस्क है उसमें पाइन तेल मिलाते हैं, पाइन तेल और जल मिला करके उसमें अधिक दाब पर वायु प्रवाहित करते हैं। देख, देख रहे हो वायु का एंट्री पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। वायु प्रवाहित की जाती है जिस कारण झाग उत्पन्न होता है। अब पाइन तेल और जल के कारण यहाँ पे ए, क्या होता है, झाग उत्पन्न, फेन या झाग, तो इसको झाग उत्प्लावन या फेन उत्प्लावन विधि भी कहते हैं। तो झाग अपने आप झाग बनने लगता है। अब होता क्या है, जो सल्फाइड अयस्क के कण है जो तेल की एक परत बन जाती है जिसके कारण हवा के बुलबुले इनसे चिपक जाते हैं। अब ये जो बुलबुला बन गया वो झाग के साथ क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। इस प्रकार यह कण हल्के होकर झाग के साथ ऊपर चले जाते हैं, जबकि मिट्टी, कंकड़, पत्थर जैसी अशुद्धियाँ जो है वो नीचे यहाँ पे अशुद्धि के रूप में बैठ जाती हैं, जिन्हें यहाँ से अलग से आप निकाल सकते हो, ठीक। इस प्रकार यहाँ से झाग जो बना है वो जो है शुद्ध रूप में आपको मिल सकता है। इस प्रकार झाग का सांद्रण हो सकता है। तो यहाँ पे झाग बनाना मत भूलना, बिल्कुल मैं बार बार आप लोगों को कह रहा हूँ। यहाँ झाग है और झाग ये निकलते हुए कहाँ जा रहा है, तो ये हम लोगों ने स्पेस रखा है, इसमें झाग जो है सांद्रित जो अयस्क है वो यहाँ पे एकत्रित होगा झाग के साथ में। तो इसको झाग उत्प्लावन विधि कहते हैं या फेन उत्प्लावन विधि कहते हैं। बहुत आसान था, इसको आप नोट कर सकते हो, बहुत सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पे आपको बताया और लिखा भी है। जो दूसरा विधि है वो गुरुत्व पृथक्करण विधि है। इस विधि को समझते हैं, ये डायग्राम पहले समझ लो। देखो गुरुत्व पृथक्करण विधि में क्या करते हैं, जो हमारे पास अयस्क रहता है, अयस्क और अधात्री या जो अशुद्धि रहता है उसका जो घनत्व में अगर अंतर है तब हम इस विधि का उपयोग करेंगे, सबसे पहली बात तो, ठीक है। अब ये विधि में क्या करते हैं, इस विधि में अयस्क को एकदम बारीक पीस लेते हैं। बारीक पीसने के बाद उसमें क्या करते हैं, पानी की धारा प्रवाहित करते हैं। पानी की धारा देखो इस तरह से चित्र में दिख रहा है आप लोगों को, पानी की धारा प्रवाहित करते हैं। पानी की धारा जैसे ही प्रवाहित करते हैं तो पानी जो है इधर बहते हुए जाएगा और इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा रहता है, देखो अपर डिपर ऐसा दिख रहा है आप लोगों को। तो अयस्क के कण जो है जो भारी होते हैं, क्योंकि घनत्व में अंतर होता है तो भारी होते हैं, अयस्क के कण यहाँ देखो बीच बीच में यहाँ नीचे बैठ जाते हैं गड्ढे में, ठीक। जबकि ये जल के साथ जो है जो अशुद्धियाँ रहती है, जो हल्की रहती हैं, जिनका घनत्व कम होता है, वो पानी के साथ यहाँ आके एकत्रित हो जाती हैं। तो यह अशुद्धि जो है थोड़ा भारी रहता है वो नीचे, और कुछ अशुद्धियाँ जो है जल के साथ ही रहती हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे इस ये जो अयस्क के कण है वो सांद्रित अयस्क के कण है, इसको एकत्रित कर सकते हैं और अयस्क का सांद्रण हो जाता है, ठीक। पूरा चित्र समझ आ गया, ये चित्र ऐसे ही बनाना है आपको। अब देखो इसमें लिखना क्या है ये देख लेते हैं। तो इस विधि का प्रयोग तब किया जाता है जब अयस्क या अयस्क तथा अधात्री के आपेक्षिक घनत्वों में अंतर होता है।
ठीक, नेक्स्ट देखें तो इस पॉइंट में लिखना है आपको, इस विधि में अयस्क को बारीक पीसकर पानी की धारा प्रवाहित कर इसको हिला दिया जाता है, जिससे अयस्क के कण भारी होने के कारण नीचे बैठ जाते हैं एवं अशुद्धि ऊपर तैरने लगती है, जिन्हें अलग कर लिया जाता है या पानी के साथ बहकर अलग हो जाते हैं। इस विधि द्वारा प्रायः कार्बोनेट और ऑक्साइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। ठीक है, तो कार्बोनेट या ऑक्साइड अयस्क के सांद्रण के लिए झाग झाग या फ्लेन फेन उत्प्लावन विधि नहीं यूज़ करते, वो सल्फाइड अयस्क के लिए। तो अगर आपके पास कार्बोनेट और ऑक्साइड के अयस्क हैं, जैसे हेमेटाइट हो गया, तो हेमेटाइट के अयस्क का भी सांद्रण इसी विधि द्वारा किया जाता है, गुरुत्व पृथक्करण विधि। ठीक, तो मेन ये है कि जब अयस्क तथा अधात्री के आपेक्षिक घनत्व में अगर अंतर होता है तब इस विधि का उपयोग करना है। ठीक है, देखो क्वेश्चन क्रमांक यहाँ पे दिया है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, प्रश्न क्रमांक तीन जो दिया हुआ है, देखो इसको धातु एवं धातु में चार अंतर लिखिए बोल रहा है। तो अधातु एवं धातु में चार अंतर कौन कौन से होते हैं, तो अधातु और धातु में चार अंतर, देखो मैंने अच्छे से यहाँ पे एक कॉलम बना लिया, आप भी इस तरह से कॉलम बना करके लिख सकते हो। देखो सबसे पहला पॉइंट मैंने बताया कि भाई सभी अधातु जो होते हैं वो तो उष्मा और विद्युत के बहुत अच्छे चालक होते हैं। ठीक है, सभी अधातु जो है उष्मा और विद्युत के बहुत अच्छे चालक नहीं होते, सॉरी मैं धातु की बात कर रहा था। तो यहाँ पे आपको लिखना है ये क्या होता है, फिर से एक बार रिपीट कर लेता हूँ ये पॉइंट को। देखो पहला पॉइंट लिखोगे अधातु में यह जो अधातु है वो क्या होते हैं, उष्मा तथा विद्युत के अच्छे चालक नहीं होते हैं। इसका जो अपवाद है वो है क्या, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट अधातु होने के बावजूद उष्मा विद्युत का अच्छा चालक है। ठीक है, जबकि धातु क्या होता है, तो धातु में लिख, धातु में फर्स्ट पॉइंट लिखना, यह धातु जो है धातुएं उष्मा तथा विद्युत के बहुत अच्छे चालक होते हैं। पहला पॉइंट समझ आया। इसी प्रकार देखते हैं अधातु में दूसरा पॉइंट जो दिया हुआ है, अधातुएं सामान्यतः ठोस या गैस अवस्था में होते हैं, ठोस या गैस अवस्था में पाए जाते हैं अधातु। इसका अपवाद जो है ब्रोमीन, जो कि द्रव अवस्था में पाई जा, पाया जाता है। ठीक है, और धातु जो होते हैं, धातुएं जो है सामान्यतः ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, लेकिन इसके भी अपवाद है, अपवाद जो है वो है मरकरी, पारा जिसे कहते हैं, वो द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, तीसरा पॉइंट देखो, अधातुएं जो है भंगुर प्रकृति की होती है, मतलब अगर इस पर आप चोट करते हो, चोट डालते हो या आघात करते हो इसको, तो ये टूट जाती है। ठीक है, छिन्न भिन्न हो जाती है। जबकि धातुएं क्या होती है, आघातवर्धनी होती हैं, वो सह सकती हैं मार को, है ना, सह सकती है। अगर आप उसको आघात करते हो, बार बार चोट पहुंचाते हो, तो वो सह सकती है। ठीक, लास्ट पॉइंट देखें चौथा अंतर, तो अधातुओं के ऑक्साइड जो है अम्लीय या उदासीन होते हैं, जबकि धातुओं के ऑक्साइड जो है क्षारीय प्रकृति के होते हैं। तो ये चार प्रमुख अंतर आपको लिख लेना है। क्वेश्चन नंबर फोर को देखें, द्रव अधातु के नाम व संकेत लिखकर अधातु के तीन रासायनिक गुण लिखिए बोल रहा है। तो द्रव अधातु कौन होता है, मैंने अभी बताया, जस्ट अंतर लिखा। तो द्रव अधातु एकमात्र अधातु जो द्रव रूप में होता है या द्रव अवस्था में पाया जाता है वो है ब्रोमीन, ठीक है। इसका संकेत कैसा लिखते हैं, इसका संकेत जो होता है बी आर होता है, बी आर ब्रोमीन, ठीक है, बी आर होता है संकेत जो है इसका ब्रोमीन का। और ये क्या होता है, इसका नाम लिख लेना ब्रोमीन, मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख दिया है, ठीक है। इसका संकेत क्या होगा, बी आर. आगे क्वेश्चन में और बोला है कि हमको अधातु के तीन रासायनिक गुण भी लिखना है, तो अधातुओं के रासायनिक गुण देखते हैं। सबसे पहला, तो सबसे पहला जो गुण है वो है कि जो अधातुएं जो है ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या करती है, ऑक्साइड का निर्माण कर लेते हैं। और अधातुएं जो है ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या बना लेती है, ऑक्साइड का निर्माण कर लेती हैं। अब देखो जो ऑक्साइड बनाते हैं ये ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या करते हैं, ऑक्साइड का निर्माण करते हैं। और ये जो ऑक्साइड बनाते हैं वो सामान्यतः कैसे होते हैं, अम्लीय या उदासीन प्रकृति के होते हैं। तो कुछ उदाहरण यहाँ पे मैंने लिख दिया, जैसे कि ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या बनाते हैं, तो ऑक्सीजन से क्रिया करके ये क्या बना लेते हैं, ऑक्साइड बनाते हैं। जैसे सल्फर जो ऑक्सीजन से क्रिया करके, क्रिया करके क्या बनाता है, सल्फर डाइऑक्साइड बनाता है। नाइट्रोजन जो है ऑक्सीजन से क्रिया करके नाइट्रिक ऑक्साइड बनाता है। इस तरह से ये ऑक्सीजन से क्रिया कर सकते हैं, ठीक है। और आगे ये एस ओ टू जो है वो जल से क्रिया करके H two S O three भी बनाता है। ये अम्लीय होते हैं या उदासीन प्रकृति के होते हैं, ठीक। तो आपको इतना ही लिखना है ऑक्सीजन से क्रिया। दूसरा देखें तो धातुओं से क्रिया करके क्या करता है, तो जो, जो धातुएं अधातुएं जो हैं वो धातुओं से क्रिया करके वो संगत यौगिक बनाते हैं। जैसे हाइड्रोजन हम लोगों ने लिया तो हाइड्रोजन जो है धातुओं से क्रिया करके क्या करते हैं, हाइड्राइड बनाते हैं। जैसे ये सोडियम, सोडियम धातु है, हाइड्रोजन से क्रिया करता है और ये क्या बना लेता है, सोडियम हाइड्राइड बना लेता है। इसी प्रकार मैग्नीशियम भी है और वो हाइड्रोजन से क्रिया करके मैग्नीशियम हाइड्राइड बना लेता है। तो इस प्रकार हाइड्राइड का निर्माण करते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट जो है तीसरा गुण, वो धातुएं अधातुएं जो है सभी की सभी अधातुएं जो जल तथा अम्लों से क्रिया प्रदर्शित बिल्कुल भी नहीं करते। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रासायनिक गुण है कि जल तथा अम्ल से कोई भी क्रिया प्रदर्शित नहीं करते, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है आपका इस माह के असाइनमेंट में वो है समतल दर्पण द्वारा बने किसी वस्तु के प्रतिबिंब के तीन मुख्य अभिलक्षण क्या होते हैं, समझाइए। ये है तो इसके मुख्य तीन अभिलक्षण कौन-कौन से हो सकते हैं, तो पहला लिखना, समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब आभासी होता है, इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, ठीक है। दूसरा जो होगा वो क्या होगा, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो है सीधा होता है, लेकिन पार्श्व जो अगल बगल होता है वो अदला बदली हो सकता है। जैसे आप देखोगे अपने अपने चेहरे को या अपने हैंड को देखोगे तो राइट हैंड जो है उधर आपको जो प्रतिबिंब बना रहेगा समतल दर्पण में वो कैसा दिखाई देगा, लेफ्ट दिखाई देगा, ठीक है। तो ये सीधा तो बनता है प्रतिबिंब, आप सीधे ही दिखते हो, उल्टे नहीं दिखते, आप सीधे ही दिखते हो, लेकिन क्या होता है आप जो है बगल से पार्श्व से अदला बदली हो जाता है, ठीक है, लेफ्ट राइट हो जाता है, राइट लेफ्ट हो जाता है। और जो लास्ट जो है इसका जो अभिलक्षण है वो है कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान ही होता है। जितना हाइट रहता है प्रतिबिंब का वही आकार बनता है प्रतिबिंब का, जितना वस्तु का ही हाइट रहता है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिए हुए थे असाइनमेंट नंबर थ्री के लिए माह नवंबर का, वो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया। I hope सभी बच्चों को अच्छे से समझ आ गया होगा कैसे आंसर लिखना है। तो आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके अच्छे से लिख सकते हो, जो चीज़ें आपको समझ नहीं आएगी एक बार मैं फिर से आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है।
और इसके साथ साथ मैं आप सभी विद्यार्थियों को कहना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर से ज़रूर अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करो, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं सभी बच्चों को फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड कराना चाहता हूँ जो छत्तीसगढ़ के हैं, और चाहे वो CG BOARD में पढ़ते हो या CBSE बोर्ड में पढ़ते हैं, उनके लिए इंडिविजुअल क्लासेस यहाँ पे मैं प्रोवाइड कराने की कोशिश करते रहता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी को क्या करना है, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना है, सब्सक्राइब कर लेना है हमारे चैनल को और BELL ICON को जरूर प्रेस कर लेना है। बाकी सब्जेक्ट के ASSIGNMENT भी आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, आप यूट्यूब चैनल को खोल करके विजिट करके उस पर देख सकते हैं। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ASSIGNMENT के साथ। तब तक के लिए आप ज़रूर ये सब ASSIGNMENT जो है बनाना चालू करें, बी केयरफुली आप ASSIGNMENT बनाओ, बहुत अच्छे से आप ASSIGNMENT बनाते चलो, ठीक है। आपका जो इंटरनल मार्क्स है इसी पे बेसिस है, इसी बेसिस पे मिलने वाला है, तो आप बिल्कुल इसका अच्छे से प्रिपरेशन करो, बनाओ। और साथ ही साथ बस बनाना नहीं है, कहीं से देख के बना लेना नहीं है आपको, यहाँ मैं सिखाना चाहता हूँ, ठीक है। चलो कोई अब जो भी स्टूडेंट है जिसको कोई भी तरह का किसी भी तरह का अगर डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर लेना, ठीक है। और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर, मैं बार-बार कह रहा हूँ, हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर अपने सारे सोशल मीडिया में अपने सारे फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर करना, सबको सब्सक्राइब करने ज़रूर कहना। हमारा ये चैनल है और यह चैनल जो है बिल्कुल आप जैसे विद्यार्थियों के लिए ही बनाया गया है, तो आ, ये इस चैनल को बिल्कुल आपका साथ चाहिए, सपोर्ट करते रहिए हमारे चैनल को। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ।